Hello friend, welcome to study news. भारतीय सभ्यता और परंपरा को जितना ही जाना जाए उतनी ही नई चीज़ें सामने आती हैं। कई बार तो इन्हें सुनकर, देखकर या पढ़कर हैरानी होती है, लेकिन ये उतने ही सच होते हैं। इसलिए महज इसे आश्चर्य या फिर आस्था का विषय ही माना जा सकता है। यूँ तो ऐसे आश्चर्यों का खजाना है भारत देश, लेकिन हम यहाँ बात कर रहे हैं Rajasthan के माउंट आबू पर स्थित मंदिरों के समूह की, जहाँ पर आपको देवता की चमकती आँखें देखकर हैरानी होगी। यही नहीं, मंदिर में स्थापित देवता की पंच धातु प्रतिमा भी एक दो नहीं बल्कि चार हजार किलो की है। आइए जानते हैं दिलवाड़ा जैन मंदिर के बारे में। So let us start. Dilwara मंदिर पांच मंदिरों का समूह है। इन मंदिरों का निर्माण ग्यारहवीं से तेरहवीं शताब्दी के बीच हुआ था। ये विशाल एवं दिव्य मंदिर जैन धर्म के तीर्थंकरों को समर्पित है। इसका निर्माण Chalukya राज के Vastupala और Tejpal नाम के दो भाइयों द्वारा 1231 ईस्वी में बनवाया गया था। ये जैन मंदिर Rajasthan राज्य के सिरोही जिले के माउंट आबू नगर में स्थित है। अब जानते हैं इस मंदिर के स्थापत्य कला के बारे में। जैन मंदिर स्थापत्य कला के उत्कृष्ट नमूनों में से एक है। पांच मंदिरों के इस समूह में विमल वसाही मंदिर सबसे पुराना है। इन मंदिरों की अद्भुत कारीगरी देखने योग्य है। अपने ऐतिहासिक महत्व और संगमरमर पत्थर पर बारीक नक्काशी की जादूगरी के लिए पहचाने जाने वाले राज्य की सिरोही जिले के इन विश्वविख्यात मंदिरों में शिल्प सौंदर्य का ऐसा बेजोड़ खजाना है जिसे दुनिया में और कहीं नहीं देखा जा सकता। इस मंदिर में आदित्यनाथ की मूर्ति की आंखें असली हीरे की बनी हुई हैं और उनके गले में बहुमूल्य रत्न और हार हैं। फूल पत्तियों और अन्य मोहक डिजाइनों से अलंकृत नक्काशी, छतें और पशु पक्षियों की शानदार बारीक नक्काशी की गई हैं और इन सब से बढ़कर जैन तीर्थंकरों की प्रतिमाएं हैं। ये विमल विसाही मंदिर के अष्टकोणी कक्ष में स्थित है। इस मंदिर के निर्माण के बारे में ये जानकारी मिलती है कि इसे गुजरात के Chalukya राजा भीम प्रथम के मंत्री विमल शाह ने बनवाया था, इसलिए मंदिर का नाम भी उन्हीं के नाम पर पड़ा और ये मंदिर जैन संत आदित्यनाथ को समर्पित है। अब जानते हैं लूना वसाही मंदिर के बारे में। ये दिलवाड़ा मंदिर की श्रृंखला का दूसरा मंदिर है।
ये भगवान Neminath को समर्पित है। इस मंदिर में 360 छोटे छोटे तीर्थंकरों की भी प्रतिमाएं हैं। यह इस मंदिर की खासियत भी है। इसका निर्माण दो भाइयों Tejpal और Vastupala ने किया था। इस मंदिर में स्थित Tirthankara Neminath की मूर्ति काले संगमरमर से बनी हुई है। दिलवाड़ा मंदिर श्रृंखला का तीसरा मंदिर Pitlhr बेहद अद्भुत है। ये भगवान Rishabhdev को समर्पित है। मंदिर में स्थापित Rishabhdev की प्रतिमा भी 4000 किलो की पंचधातु और सैकड़ों किलो सोने का प्रयोग करके बनाई गई है। इस मंदिर का निर्माण Rajasthan के भामाशाह ने करवाया था। Sri Parshwanath मंदिर, ये मंदिर सारे मंदिरों में सबसे ऊंचा है। ये मंदिर तीन मंजिला बनी हुई है और इसमें आकृति ग्रे बलुआ पत्थरों से बनाई गई है और ये मंदिर भगवान पार्श्वनाथ को समर्पित है। अगला मंदिर है Mahavir स्वामी मंदिर। ये दिलवाड़ा मंदिर की श्रृंखला का अंतिम मंदिर है जो भगवान Mahavir को समर्पित है। यूँ तो यह मंदिर सभी मंदिरों की अपेक्षा छोटा है, लेकिन इसकी दीवारों पर कई नक्काशियाँ नायाब हैं। बताया जाता है कि मंदिर की ऊपरी दीवारों पर की गई खूबसूरत कलाकृति सत्रह में Sirohi के कलाकारों ने की थी। तो ये थी दिलवाड़ा जैन मंदिर से जुड़ी कुछ प्रमुख बातें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.